मर्यादा पुरुशोत्तम श्रीराम इंटरनेशनल एरपोर्ट भगवान श्रीराम की पवित्र आयोध्या नगरी में नव निर्मित एरपोर्ट है जैसा कि हम सब ही जानते हैं कि आयोध्या नगरी को अत्यांत सुंदर बना दिया गया है मंदिर निर्मान के साथ साथ अन्य बहुत से अच्छे कार हुए हैं जो आयोध्या नगरी को अत्यांत खुबसूरत और विक्सित रूप में परिवर्टित कर रहे हैं 22 सन्वरी को होने वाले श्रीराम मंदिर के उधगाटन के मद्दे नजर इनी विक्सित कारियों में से एक है अयोध्या में निर्मित इंटरनेशनल एर्पोल्ट के विकास के पहले चरण के हिस्से के रूप में टर्मिनल वन 6500 वर्ग मीटर के छेतर को कवर करेगा जो सालाना 6 लाग यात्रियों को समालने में शक्षम होगा भारत में केरल एक ऐसा राज्य है जहां सबसे अधिक 4 इंटरनेशनल एर्पोल्ट ऑपरेशनल है उत्र प्रदेश में लखनाउ वरानासी कुशी नगर अभी तक ये 3 इंटरनेशनल एर्पोल्ट ऑपरेशनल है अयुद्या इंटरनेशनल एरपोर्ट का शुभारम आगामी 25 दिसम्बर को निशित हुआ है 30 दिसम्बर 2023 को दिल्ली से एक inaugural flight अयुद्या एरपोर्ट पहुंचेगी जल्द ही नुएड़ा के पास जेवर में एक इंटरश्ट्रिय हवायड़ा भी निर्माना धीन है जो भारत का सबसे बड़ा एरपोर्ट भी होगा और जेवर इंटरनेशनल एरपोर्ट के operational होने के बाद उत्तरप्रदेश भारत का सबसे ज़्यादा 5 इंटरनेशनल एरपोर्ट वाला राज्य बन जाएगा यही नहीं उत्रप्रदेश भारत के सबसे अधिक एरपोर्ट्स वाला राज्य भी होगा प्रियागराज एरपोल्ट, वारनसी इंटरनेशनल एरपोल्ट ये नौ एरपोल्ट ओपरिशनल हैं अयुद्या इंटरनेशनल एरपोल्ट के शुभारम के बाद ये संक्या दस हो जाएगी और मुरादाबाद एरपोल्ट, अलिगर एरपोल्ट और नुएडा इंटरनेशनल एरपोल्ट भी जल्द ही प्रदेश में अपनी सेवाईं देंगे और तो प्रदेश देश का सबसे अधिक एरपोल्ट वाला राज्य बन जाएगा राज्य की संस्कृती और विरासत को चित्रित करने के लिए डिजाइन किया गया मर्यादा पुरुशोत्तम श्री राम एटरनेशनल एरपोल्ट, अयुद्या जनपत के फैजावाद में अकनौ गोरपपूर नेशनल हाइवे 27 और फैजावाद प्रियागराज नेशनल हाइवे की क्रोसिंग के पास नाका में इस्थित है अयुद्या एरपोर्ट से अयुद्या कैंट जंक्शन साड़े 5 किलो मेटर, अयुद्या जंक्शन 10 किलो मेटर, श्री राम मंदिल 7 किलो मेटर की दूरी पर है आगामी 25 दिसंबर को अयोध्या के मर्यादा पुरुष्योत्तम श्रीराम इंटरनेशनल एरपोर्ट का उध्गाटन होना तै हुआ है 30 दिसंबर को दिल्ली से इंटरनेशनल फ्लाइट अयोध्या पहुचेगी फिर 10 जनवरी से अयोध्या एरपोर्ट से नियमित फ्लाइट्स का आवागमन शुरू हो जाएगा इन फ्लाइट्स की टिकेट पुकिंग भी शुरू हो चुकी है आये जानते हैं अयोध्या एरपोर्ट पर कौन-कौन सी फ्लाइट्स का आवागमन शुरू होना है अयोध्या से एहमदाबाद के लिए इंडिगो की नियमित फ्लाइट का संचालन 11 जनवरी से तैह हुआ है जो दुपहर 11.30 बजे अयोध्या से चलेगी और 1.40 पर एहमदाबाद पहुँचेगी फ्लाइट का किराया परिवर्दित होता रहता है और टिकेट पुकिंग जारी है अयोध्या से दिल्ली के लिए इंडिगो की फ्लाइट 10 जनवरी से अयोध्या से दुपहर 1.45 पर जाएगी और 3 बजे दिल्ली पहुँचेगी फ्लाइट का क्रिया परिवर्दित होता रहता है और टिकेट पुकिंग जारी है उम्मीद जानकरी आपको पसंद आई होगी इसी तरह की वीडियोज के लिए हमारे चलने से जोड़े रहें वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें जय भारत जैरी